Welcome, बहुत स्वागत है। यदि आप घर का निर्माण करने जा रहे हैं या नया घर बनाना हो या बन चुका हो और आपको ऐसा लगता है कि वास्तु संतुलित नहीं है, कुछ समस्याएँ आ रही है, आज के अंक में हम बात करेंगे शौचालय के विषय में। जी हाँ, शौचालय एक महत्वपूर्ण चीज़ है। सबसे अधिक जो निगेटिव ऊर्जा है घर में वो शौचालय से ही आपके घर में प्रवेश करती है और वहीं से वो समस्या उत्पन्न करती है। तो आज के अंक में हम जानेंगे कि शौचालय कहाँ होना चाहिए और कहाँ बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इसके विषय में। तो आपका इस प्रकार का प्लॉट हो सकता है या इससे मिलता जुलता। दिशाएं मैंने इसमें मेंशन कर दी, ये पूर्व दिशा है, ये पश्चिम है, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये नॉर्थ ईस्ट है। आइए सबसे पहले जाने कि नॉर्थ ईस्ट का अर्थ क्या होता है। ये जल तत्व है, मैं इसमें लिख देता हूँ, ये जल तत्व है, या इसे हम ईशान भी बोलते हैं। ईशान, ईशान का कोण देवताओं का कोण है। जल तत्व ये अग्नि कोण है। दिशाओं को पहचानना अति आवश्यक है। अग्नि है, ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, अर्थात इसे नैऋत्य भी बोला जाता है, नैऋत्य, नैऋत्य कोण। ये वायु कोण है, पवन देव की दिशा वायु कोण है। और इसमें बीच में होता है हमारा। अब देखिए, यदि आपको शौचालय का जगह निकालना, सबसे पहले ये जान लें कि कहाँ शौचालय बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। जब आपको ये चीज़ें ज्ञात होगी तो बहुत ही आसान है। आप अपने प्लॉट को क्या करें, यहाँ से यहाँ तक की जितनी भी लंबाई हो उसे तीन भागों में बांट लें, बराबर भागों में। चलिए मैंने इसे बांट दिया और उसे कुछ नहीं, वेरी सिंपल, उसे आप इस प्रकार से स्केच कर लें। स्केच कर लेने से क्या होगा, कंफर्मेशन होगा। ये हो गया, ये मैंने स्केच कर दी। अब यहाँ से यहाँ तक जितना भी हो उसे भी तीन भागों में आपको बांट लेना है। ये देखिए मैंने इसे बांट दिया, ये, ये बांट दिया। तो इस प्रकार से ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये कुल नौ भागों में बट गए हैं। अब ध्यान देने की बात है कि हम बात कर रहे थे शौचालय। शौचालय क्या होता है? अवशिष्ट पदार्थ होता है, गंदगी, अपशिष्ट पदार्थ। सबसे अधिक निगेटिविटी या वास्तु दोष उत्पन्न होने के जो कारण है वो गलत दिशा में शौचालय। तो आपको क्या करना है, ये ईशान कोण का जो क्षेत्र है इस क्षेत्र को शौचालय के लिए बिल्कुल प्रयोग नहीं करना। ये मैंने इसे काट दिया, इस क्षेत्र को। ये क्षेत्र कहाँ से आएगा? आपने जो इसे बांटा है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये क्षेत्र ईशान का आएगा। इतना क्षेत्र ईशान कोण का आएगा। इस क्षेत्र का प्रयोग आप नहीं कर सकते शौचालय के लिए, पहली बात। अब दूसरा है बीच में जो होता है, यहाँ से यहाँ, ये जो है आपकी ये ब्रह्म स्थान का क्षेत्र है, तो इस क्षेत्र में भी शौचालय का प्रयोग आप नहीं कर सकते। ये मैंने काट दिया, चलिए, ये दो स्थान तो मैंने यहाँ बिल्कुल काट दिया, ये दो स्थान नहीं किया। अब तीसरा जो महत्वपूर्ण स्थान है जिस स्थान में नहीं करना चाहिए वो होता है, चलिए डायगोनली ही कट गया, ये बिल्कुल देखिए ये, ये भी कट गया। नैऋत्य कोण, दक्षिण पश्चिम का कॉर्नर, थोड़ा सा स्पष्ट होकर समझते भी जाइए, कंफ्यूजन में ना पड़े। ये तीन स्थान तो बिल्कुल कट गए। अब हम चौथा स्थान भी काट देते हैं, वो है आपकी अग्नि तत्व। मैं क्यों काट रहा हूँ इसके भी स्पष्ट, ये क्या है, अग्नि का क्षेत्र है। और शौचालय में क्या होता है, अपशिष्ट पदार्थ जिसमें जल और मल दोनों भरे रहते हैं। तो ऐसे अवस्था में यदि आप अग्नि कोण में शौचालय बना देते हैं तो यहाँ से समस्याएँ उत्पन्न होनी शुरू होगी। अग्नि का संतुलन ये जल और मल की युति जो है गड़बड़ कर देगी, खराब कर देगी। ये स्वास्थ्य संबंधी खास करके महिलाओं में, चूँकि महिला घर में 24 घंटे रहते हैं, पुरुष तो बाहर भी जाते हैं वर्क के लिए, तो सबसे अधिक इफेक्ट घर की महिलाओं पे पड़ता है। उनका स्वास्थ्य जो है यहाँ पर असंतुलित होने लगता है, चूँकि अग्नि उसकी असंतुलित हो जाती है, तो इस स्थान पर भी शौचालय का निर्माण बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो देखिए इसमें ये जल तत्व, ये पवित्र स्थान है, देवताओं का स्थान है, जल तत्व ईशान कोण, और यहाँ शौचालय का निर्माण अर्थात आपने एक पूजनीय, पूजने योग्य जगह, पूजा करने वाली जगह पे आपने क्या किया, शौचालय बना दिया। तो ये देखिए सबसे अधिक शुद्ध और पवित्र स्थान ये था, लेकिन आपने क्या किया, शौचालय का निर्माण करके उसे अशुद्ध कर दिया, अपवित्र कर दिया। तो ये एक गंभीर समस्या उत्पन्न होती है। तो ये आपको एक दो तीन चार, अब चलिए आकाश तत्व, ये आकाश तत्व कहा जाता है। प्राचीन समय में जो लोग घर बनाते थे तो बीच में खुला छोड़ने का प्रावधान था, लेकिन वर्तमान समय में कंसेप्ट चेंज हो गया है। कारण है कि छोटे जगह में सभी चीज़ें एडजस्ट करनी है, तो ब्रह्म स्थान में भी नहीं बनाना चाहिए, ये आकाश तत्व का स्थान है। देखिए अब एक दो तीन चार तो कट गए, अब आपके पास जो जगह बच रहे हैं इसमें कहाँ बनावे, तो अब इसमें बनाने का सबसे अधिक मैं उपयुक्त स्थान बताता हूँ। सबसे पहले आइए दक्षिण की ओर हम आते हैं। तो दक्षिण में जो ये दक्षिण है तो दक्षिण मध्य को देख लें, ये दक्षिण मिडिल होता है। आप दक्षिण मध्य के बाद आप साउथ साउथ वेस्ट, ये जोन जो यहाँ से आता है, यहाँ जब इसे डिग्री में बांटते हैं तो ये क्षेत्र आता है साउथ साउथ वेस्ट। इस स्थान पर अर्थात यहाँ पर आप शौचालय का निर्माण कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं। आप इसे एक नंबर दे सकते हैं कि एक नंबर में यहाँ स्थान पे कर लें, दो नंबर में यहाँ। ये शौचालय का निर्माण आप इस क्षेत्र में कर सकते हैं। यहाँ समस्या, ये जो क्षेत्र होता है, ये क्षेत्र होता है उत्सर्जन का क्षेत्र, माने अपशिष्ट पदार्थ को आप उत्सर्जित कर सकते हैं इस स्थान से, कोई समस्या नहीं है। तो एक देख लीजिए, ये हमने कंफर्म कर दिया। अब आइए हम इस तरफ आते हैं, पश्चिम की तरफ। लोग कहते हैं कि वायु कोण में बना लीजिए, नॉर्थ वेस्ट में बना लें तो वायु कोण में बिल्कुल, लेकिन वायु कोण का अर्थ कॉर्नर का क्षेत्र नहीं होता, ये आपको ध्यान देना है। कॉर्नर से कुछ क्षेत्र छूटता है। उसी प्रकार पश्चिम दिशा में, पश्चिम से भी कुछ क्षेत्र छोड़ के यहाँ एक जोन होता है, इस जोन का नाम है डिप्रेशन का जोन, अवसाद का जोन। इस क्षेत्र में कहते हैं कि आप यहाँ शौचालय का निर्माण इस क्षेत्र में कर सकते हैं। आप यहाँ शौचालय का निर्माण कर लें, यहाँ कर लें, यहाँ कर लें, तो ये दो, यहाँ तीन, ये चार, ये पाँच, ये चार, ये इतने स्थान आपके शौचालय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। लेकिन समय बदल गया है, लोग फ्लैट्स में चले गए, 700 स्क्वायर फीट, 500 स्क्वायर फीट में घर बनाना पड़ रहा है। समस्या हो जाती है कि एडजस्टमेंट किस प्रकार से हो, कंडीशन एडजस्टमेंट की हो तो आप इधर भी आ सकते हैं। आप विषम परिस्थिति में यहाँ चले आवें, यहाँ चले आवें, यहाँ चले आवें, इस स्थान पर आ जाएं। यदि जगह नहीं मिल रहा तो आ सकते हैं, यहाँ बन सकता है। पश्चिम में भी लोग बना लेते हैं, मजबूरी में ये बना लेते हैं। तो आप देखिए कि इस क्षेत्र में आप बना लेते हैं, इस क्षेत्र में बना लेते हैं तो समस्या नहीं है, यहाँ बना लेते हैं। आपको बचना कहाँ से है, तो आप एक तरह से जान लीजिए कि इस इतने क्षेत्र से आप यदि बच जाते हैं, हाँ पूर्व में एक जगह आता है, इस स्थान पे एक जगह आता है अग्निकोण के पहले इस स्थान पे एक जगह आता है, लेकिन हम तो कहेंगे कि आप पूर्व के क्षेत्र को छोड़ ही दें तो अच्छा। एक जगह आता है शौचालय निर्माण के लिए, लेकिन छोड़ ही दें तो आप इतना क्षेत्र यदि छोड़ देते हैं तो आप में क्या है, दोष उत्पन्न होने की समस्या जो शौचालय के कारण वास्तु दोष होता है वो नहीं होगी और आप निश्चिंत होकर अपने घर में रह सकेंगे, आपके घर में समस्याएं नहीं होगी। तो आप अच्छे से वर्क कर चुकिए। देखिए होता क्या है कि शौचालय की गड़बड़ी, टॉयलेट का वास्तु दोष आपके सीधे आपके स्वास्थ्य पर इफेक्ट करता है। जब आपका स्वास्थ्य पे इफेक्ट हो जाएगा तो ये तय हो जाता है कि आपकी आर्थिक स्थिति गड़बड़ हुई, चूँकि आप सही से वर्क नहीं कर पाएंगे और आपकी आर्थिक समस्या उत्पन्न होगी। तो इसलिए कहा जाता है कि आप अपने शौचालय को बिल्कुल संतुलित रखें और सही जगह पे बनावें। आज के अंक में इतना ही, हम मिलते हैं नए चीज़ों को लेकर पुनः आपके सामने आएंगे। धन्यवाद।